अगला टॉपिक है राजनीतिक प्रक्रियाओं के लिए समर्थन। अभी हम स्थानीय संघर्ष के प्रभावों के बारे में देखते हैं, वो राजनीतिक प्रक्रियाओं के लिए समर्थन क्यों है। स्थानीय संघर्ष हमने बता दिया आपको कि एक स्थान पे होने वाला, पर्टिकुलर स्थान पे होने वाला संघर्ष स्थानीय संघर्षों के अंतर्गत आता है, ठीक है, जिसके अंदर जिसके अंतर्गत छोटे मामले भी आते हैं और बड़े मामले भी आते हैं। और संघर्ष के क्षेत्र क्षेत्र में देखें तो हिंसा भी आती है, नॉर्मल संघर्ष भी आता है जो अहिंसा अहिंसक संघर्ष होते हैं। बात करें स्थानीय संघर्षों के प्रभाव राजनीतिक प्रक्रिया के क्षेत्र में, तो रा, रा, राष्ट्रीय राजनीतिक प्रक्रियाओं की सफलता काफी हद तक स्थानीय संघर्षों की गतिशीलता पर निर्भर करती है, ठीक है। राष्ट्रीय राजनीतिक जो प्रक्रिया है, राष्ट्र की राजनीतिक प्रक्रिया, पॉलिटिकल जो प्रोसेस है, उसकी सफलता काफी हद तक किस पर, स्थानीय संघर्षों पर, स्थानीय संघर्षों की गतिशीलता मतलब वो किस गति से हो रहे हैं पर निर्भर करता है। यह विशेष रूप से उन स्थितियों में प्रासंगिक होती हैं जहां क्षेत्रीय संघर्ष अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों से जुड़े होते हैं। अब ठीक है, ये उन स्थितियों में प्रासंगिक होती है। प्रासंगिक से तात्पर्य क्या है कि माननीय होती है जिन जहां पर जहां क्षेत्रीय संघर्ष अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों से जुड़े होते हैं, ठीक है। अब इसके उदाहरण के तौर पर देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई संघर्ष हो रहा है, ठीक है, और उसी संघर्ष का एक छोटा सा हिस्सा किसी एक छोटे से क्षेत्र में भी हो रहा है, तो क्या हुआ, उस क्षेत्र का हिस्सा अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों से कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो वहीं पे ये वाले जो क्षेत्रीय संघर्ष है ये प्रासंगिक माने जाएंगे। स्वस्थ लोकतंत्रों में संघर्ष का होना स्वाभाविक और आवश्यक है। एक अच्छे, देखिए ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। ये पॉइंट्स अगर एग्जामिनेशन में स्थानीय संघर्ष के बारे में, क्षेत्रीय संघर्ष के बारे में पूछा जाता है या फिर संघर्ष के बारे में भी पूछा जाता है, तो वहां पे आपको टाइम ना लगे पॉइंट सोचने में कि हमें संघर्ष के बारे में क्या लिखना है। क्या लिखना है कि स्वस्थ लोकतंत्र में संघर्ष का होना स्वाभाविक भी है और आवश्यक भी है, क्योंकि यह तय करता है कि दुर्लभ संस्थानों, संसाधनों, नैतिक सिद्धांत या लोगों को प्रभावित करने वाले सत्ता के पदों तक कैसे पहुंच बनाई जाए, ठीक है। तो ये पॉइंट है कि एक अच्छे लोकतंत्र के लिए संघर्ष जरूरी भी है और आवश्यक भी है। क्यों? क्योंकि उसी से सत्ता सही प्रकार से चल पाती है और सत्ता के पदों तक सही प्रकार से क्या होती है, पहुंच बन पाती है। शांति स्थापना और स्थानीय संघर्ष प्रबंधन के बारे में देखें, ये एक टॉपिक है कि शांति स्थापना और स्थानीय संघर्ष प्रबंधन का क्षेत्र। हालांकि शांति स्थापना में दो प्रमुख उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए स्थानीय संघर्ष प्रबंधन आवश्यक है, ठीक है। देखिए स्थानीय संघर्ष प्रबंधन क्या है, ये प्रबंधन को हम कहें कि एक क्षेत्र में जहां संघर्ष चल रहा है या स्थान पर जहां संघर्ष चल रहा है वहां पे शांति की स्थापना करने के लिए स्थानीय संघर्ष प्रबंधन की आवश्यकता होती है।
इसे अक्सर रणनीतिक प्राथमिकता के रूप में नहीं देखा जाता, ठीक है। रणनीतिक मतलब आप कह सकते हैं कि रणनीति बनाने की जो चीजें होती है उसमें इस चीज को प्रायोरिटी नहीं दी जाती ज्यादा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद स्पष्ट उद्देश्यों के बिना स्थानीय संघर्ष का प्रबंधन करने के लिए मिशन को अनिवार्य करता करती है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो सुरक्षा परिषद है, ठीक है, सिक्योरिटी काउंसिल, जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सुरक्षा बनाती है और जो संघर्ष हो रहे हैं उनको निपटाने का काम करती है, तो उसका क्या है मानना है कि वो अगर उद्देश्य स्पष्ट भी नहीं है तो भी स्थानीय संघर्ष को समाप्त करने के लिए, उसका प्रबंधन करने के लिए क्या मिशन को अनिवार्य कर देती है, मिशन शुरू कर देती है, ठीक है। आगे देखें, क्षेत्र में स्थानीय संघर्ष प्रबंधन को एक रणनीति के हिस्से के बजाय तथार्थ आयोजित किया जाता है, ठीक है। एक रणनीति का हिस्सा नहीं माना जाता परंतु उसे आयोजित किया जाता है ताकि जिस क्षेत्र में भी स्थानीय संघर्ष चल रहा है वहां पे प्रबंधन किया जा सके, शांति की स्थापना किया जा सके, ताकि वहां की जो समाज के लोग हैं वो सही प्रकार से जीवन व्यापार कर पाए, ठीक है। इसे नागरिक मामलों के अनुभागों के लिए एक मामूली मुद्दे के रूप में देखा जाता है, ठीक है। स्थानीय संघर्ष प्रबंधन को एक मामूली मुद्दा माना जाता है, परंतु अगर आप देखें या आप उदाहरण ले उन क्षेत्रों का जहाँ पे बहुत लंबे समय से संघर्ष चल रहा है, तो वहां पे संघर्ष प्रबंधन एक इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है उन लोगों के लिए जिन्हों जो इन्होंने जो संघर्ष से प्रभावित हुए हैं, ठीक है। तो वैसे तो लोग इसे मामूली मानते हैं, परंतु मामूली मुद्दा मानते हैं, परंतु ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। इसके अलावा मिशन में अक्सर आवश्यक क्षमता और जनादेश की कमी होती है, ठीक है। आपने देखा होगा शांति स्थापना के जो मिशन होते हैं, मेनली हम बात करें संयुक्त राष्ट्र की, जो कि ये इन मिशनों को बहुत हद तक चलाता है, तो वहां पे क्या देखा गया है कि जो क्षमता होनी चाहिए ना, वो क्षमता कम होती है, जनादेश लोग उसमें कम जुड़ते हैं। तो ये एक आप कह सकते हैं नेगेटिव पॉइंट है शांति स्थापना के मिशन के लिए। अब आता है एक माली का उदाहरण। उदाहरण के तौर पे बात करें, माली में दो सशस्त्र समूहों ने राष्ट्रीय स्तर के शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए और स्थानीय स्तर पर भी बातचीत शुरू की। माली में माली में दो सशस्त्र समूह, ऐसे समूह जिनके पास सशस्त्र अच्छे प्रकार के अस्त्र अस्त्र सब कह सकते हैं, सभी व्यवस्थाएं थी, ठीक है, संघर्ष करने के लिए, तो उन समूहों ने राष्ट्रीय स्तर पर मतलब नेशनल लेवल पर शांति समझौते के ऊपर क्या करें, सिग्नेचर करे। दोनों समूहों ने राष्ट्रीय स्तर पर शांति समझौते पर क्या करा, सिग्नेचर करे और स्थानीय स्तर पर बातचीत भी शुरू की। संयुक्त राष्ट्र डिवीजन फॉर पॉलिसी, संयुक्त राष्ट्र की division for policy assessment and preparedness on inter conflict की रिपोर्ट के अनुसार, ये एक रिपोर्ट है, ठीक है, जो कि किसके द्वारा, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा पारित की जाती है। तो इस रिपोर्ट के रिपोर्ट के अनुसार स्थानीय समझौते माली की शांति और स्थिरीकरण एजेंडे में अधिक सक्रिय भूमिका निभाने के लिए स्थानीय अभिनेताओं को सक्षम करके और घातक अंतर सांप्रदायिक हिंसा को समाप्त करके राष्ट्रीय स्तर राष्ट्रीय शांति प्रक्रिया को मजबूत कर सकते हैं। अब देखिए, एक रिपोर्ट पारित करी गई थी संयुक्त राष्ट्र के द्वारा, जिसमें क्या बताया गया, जिसमें कुछ पॉइंट्स बताए गए, वो ये है कि माली की शांति और स्थिरीकरण एजेंडा, ठीक है, माली में शांति की स्थापना और स्थिरीकरण करने का जो एजेंडा है, एजेंडा में अधिक सक्रिय भूमिका निभाने के लिए स्थानीय अभिनेताओं, ठीक है, अब देखिए जिस क्षेत्र पे संघर्ष हो रहा है उस क्षेत्र के लोग ही इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, वही लोग उन शांति समझौते को बना पाएंगे अच्छे से, वहां पे संघर्ष को निपटा पाएंगे, ठीक है। तो निभाने के लिए स्थानीय अभिनेता, उस स्थान के अभिनेताओं को सक्षम करके सक्षम करना ताकि वो शांति को बनाए बना सकें और घातक अंतर सांप्रदायिक मतलब सांप्रदायिक के अंदर होने वाले घातक हिंसा को समाप्त करके क्या करा जा सकता है, राष्ट्रीय शांति प्रक्रिया को मजबूत किया जा सकता है और कर सकते हैं। हालांकि इन स्थानीय समझौतों से जुड़े जोखिमों की उचित निगरानी और प्रबंधन करना एक महत्वपूर्ण है। अब देखिए, समझिए, ये इंपॉर्टेंट है कि सपोज करिए किसी क्षेत्र में संघर्ष हो रहा है, स्थानीय क्षेत्र का उदाहरण लेते हैं कि वहां पे दो ग्रुप जो ग्रुप है उनके बीच में संघर्ष चल रहा है। अब जब समझौते होंगे तो कुछ लोग तो हो सकता है कि उस समझौते से मान जाए, परंतु कुछ लोग तो नहीं मानेंगे, क्योंकि कुछ लोगों की तो आप कह सकते हैं कि एक फिक्स मेंटालिटी होती है, वो मानते हैं कि भाई हम संघर्ष कर रहे हैं मतलब हमें अपनी बात मनवानी है, हम समझौता करेंगे ही नहीं, तो ये बात मानेंगे। तो क्या कि हालांकि इन स्थानीय समझौते से जुड़े जोखिम, ठीक है, जब समझौते होते हैं तो जोखिम भी होते हैं, जोखिमों जोखिमों की उचित निगरानी और प्रबंधन करना एक महत्वपूर्ण चीज है, नहीं तो ये हिंसा को बढ़ा देंगे और आप कह सकते हैं जान माल की हानि होगी। इनमें अवैध तस्करी पर केंद्रित और सैन्यकृत राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था की बहाली भी शामिल है, जो शुरू में उत्तरी माली की अधिकांश हिस्सा हिंसा के स्रोत में से एक थी। ठीक है, तस्करी करना, यहाँ पे माली का उदाहरण देकर बताया गया है कि माली में जब ये समझौते हुए थे, ठीक है, तो उस समय इन चीजों पे बहुत ज्यादा ध्यान दिया गया था कि अवैध तस्करी ना हो पाए, उन लोगों के पास हथियार, ठीक है, किसी भी प्रकार के एम्यूनिशंस ना पहुंच पाए, या फिर राज्य सैन्य राजनीतिक आर्थिक व्यवस्था, ठीक है, सेना की मतलब राजनीतिक द्वारा जो सैन्यकृत व्यवस्था है वो उन लोगों तक ना पहुंच पाए, ताकि हिंसा को कम किया जा सके। और यही चीजें हिंसा का एक बहुत बड़ा स्रोत भी थी। बात करें संघर्ष और विकास का, विकास नीतियां बनाते समय विकास विकास की नीतियां बनाते समय आंतरिक और बाहरी दोनों दृष्टिकोणों से संघर्ष को समझना महत्वपूर्ण है। जब विकास की नीतियां बनती हैं तो ये ध्यान रखना जरूरी है, ये समझना जरूरी है कि आंतरिक और बाहरी जो संघर्ष है उनको समझना एक आवश्यक चीज है। विनाशकारी संघर्ष दशकों तक सामाजिक और आर्थिक प्रगति को रोक सकते हैं, ठीक है। विनाशकारी जो संघर्ष है, ऐसे संघर्ष जो कि बहुत ज्यादा विनाशकारी है, जिनकी वजह से जान माल की हानि बहुत ज्यादा हुई, जनसंहार जिसे कहते हैं, बहुत बड़े स्तर पर लोगों को मारा गया, इस प्रकार के जो संघर्ष है ना, ये राजनीतिक और आर्थिक प्रगति को रोक सकते हैं उस देश की। हिंसा के प्रकोप के बाद शारीरिक, वित्तीय, मनोवैज्ञानिक अस्थिरता लंबे समय तक बनी रहती है। जब हिंसा हो जाती है तो आपको पता ही है कि अगर किसी क्षेत्र में हिंसा हुई है तो उस क्षेत्र में वहां के लोग काफी हद तक उस चीज से प्रभावित होते हैं, वो उनका मनोवैज्ञानिक, वो मेंटेलिटी काफी ज्यादा प्रभावित होते हैं, ठीक है। वित्तीय, उनके पास धन की जो चीजें होती है वो भी काफी हद तक खत्म होने की दिखती हैं, ठीक है। शारीरिक चीजों से भी वो परेशान होते हैं। तो इस प्रकार की जो चीजें हैं ये बहुत लंबे समय तक चलती हैं जहाँ पे संघर्ष होता है या फिर हिंसा होती है, जो स्वतंत्रता और पसंद के पसंद पर हानिकारक प्रभाव डालती है, ठीक है। जो स्वतंत्रता पर भी प्रभाव डालती है और पसंद पर भी प्रभाव डालती है। इसीलिए हमें उन प्रक्रियाओं को समझ समझने की जरूरत है जिनके द्वारा हिंसक संघर्ष होते हैं, ठीक है। अगर आपको विकास करना है किसी क्षेत्र में तो आपको ये भी समझना होगा, अगर ऐसे क्षेत्र में विकास करना है जहाँ पे संघर्ष हुआ है तो ये भी समझना होगा कि संघर्ष के क्या कारण थे और किस प्रकार उसे कम से कम किया जा सकता है। अगला टॉपिक है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद और स्थानीय संघर्ष। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा स्थानीय संघर्ष के प्रबंधन करने के लिए कुछ उदाहरण बताए गए हैं। हम बात करते हैं उदाहरणों की, ठीक है। सबसे पहला उदाहरण है यहाँ पे यमन देश का, ठीक है। यमन में हैथी प्राधिकरण को चुनौती देने के लिए कोई स्पष्ट मजबूत यमनी प्रतिद्वंदी नहीं था, ठीक है। यमन में हैथी प्राधिकरण एक प्रकार से एक व्यवस्था को चुनौती देने के लिए कोई भी मजबूत, आप कह सकते हैं, कॉम्पिटिटर उपलब्ध ही नहीं था, कोई था ही नहीं। जब तक एक ठोस राजनीतिक विकल्प नहीं लिया जाता, ठीक है, जब तक कोई एक ठोस या फिर आप कहें कि एक पावरफुल ऑप्शन जो नहीं नहीं लिया जाता, जो बुनियादी प्रतिबंधों या यात्रा प्रतिबंधों से परे हो, ठीक है, जो कि बेसिक चीज है, जो कि बुनियादी आप कह सकते हैं बुनियादी प्रतिबंधों, मतलब किसी चीज पे आप प्रतिबंध लगा देते हैं तो बुनियादी प्रतिबंधों और यात्रा प्रतिबंधों से परे ना हो, जब तक कोई ऐसा आप कह सकते हैं कि फैसला नहीं लिया जाता, ठोस फैसला जो कि प्रतिबंधों या फिर रिस्ट्रिक्शंस से परे हो, तब तक यमन में नागरिक संघर्ष को जल्द ही से हल नहीं किया जा सकता, ठीक है, जल्दी से जल्दी हल नहीं किया जा सकता। इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं उदाहरण के तौर पे कि भारत में लेते हैं कि भारत में केवल एक ही पार्टी है, ठीक है, जो कि सबसे ज्यादा पावरफुल है और कोई और पार्टी नहीं है। दूसरा जो आप कह सकते हैं कि समाज है, समाज के लोगों पर प्रतिबंध लगा दिए गए हैं, ठीक है। तो जब तक कोई ठोस राजनीतिक विकल्प या फिर फैसला नहीं लिया जाएगा तब तक लोग इन प्रतिबंधों से बाहर नहीं आ पाएंगे, ठीक है, और तब तक हम उस जगह पे चलने वाले जो नागरिक संघर्ष है उसको जल्दी से जल्दी हल नहीं कर पाएंगे। स्थानीय शासन को बढ़ाने और अपने संस्थानों में लोकतंत्र को स्थापित करने से बाहरी हस्तक्षेप हो सक कम हो सकता है, ठीक है।
क्या है? स्थानीय शासन को बढ़ाना। जब आप अपने क्षेत्र को बढ़ाते हैं, अपने क्षेत्र को शक्तिशाली बनाते हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर से होने वाले या फिर बाहर से होने वाले जो हस्तक्षेप है आपके देश में वो कम होते दिखाई देते हैं। फिर आता है संयुक्त राष्ट्र के शांति अभियान। संयुक्त राष्ट्र के द्वारा चलाए गए शांति अभियानों के बारे में बात करते हैं। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र के आठ समकालीन बहुविषयक शांति अभियानों में से पांच को स्थानीय संघर्ष का प्रबंधन का काम सौंपा गया है। ठीक है, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र के आठ समकालीन मतलब वर्तमान में चल रहे आठ शांति अभियानों में से पांच जो है उनको स्थानीय संघर्ष का प्रब, के प्रबंधन का काम सौंपा गया है। ठीक है, पांच जगहों पे क्या हो रहा है, स्थानीय संघर्ष हो रहा है और उसको सॉर्ट आउट करने के लिए, उसको समाप्त करने के लिए जो संयुक्त राष्ट्र है उसके अभियान चल रहे हैं। उदाहरण के लिए दो हज़ार दस में दारफुर में संयुक्त राष्ट्र अफ्रीका संघ मिशन के लिए प्रारंभिक जनादेश देखा गया और दो हज़ार ग्यारह में कोटो कोटे डी आइवर में मिशन के लिए जनादेश देखा गया। आप देखिए ये जो दो जगह बताई गई हैं जहां पे दो हज़ार दस में और दो हज़ार ग्यारह में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा चलाए गए शांति अभियानों को देखा गया। दक्षिणी सूडान, माली, मध्य अफ्रीका गणराज्य में भी स्थानीय संघर्ष प्रबंधन शामिल है। इन क्षेत्रों में जो मैंने आपको नाम बताया यहाँ पे स्थानीय प्रबंधन करंटली चल रहा है ताकि उस क्षेत्र में जो संघर्ष हो रहा है उसको समाप्त किया जा सके। अब देखिए आपके एग्जाम में ऐसा नहीं कहता मैं कि क्वेश्चन जो हम बोलेंगे केवल वही आएंगे, ठीक है, पर आपको टॉपिक्स के बारे में बेसिक जानकारी होनी चाहिए। जैसे स्थानीय संघर्ष के बारे में आपको पता होना चाहिए, किसी भी पर्टिकुलर क्षेत्र में होने वाला संघर्ष जो कि लोगों को प्रभावित करता है, जिस जो कि संघर्ष बाद में अगर संघर्ष लंबे समय तक चलता है तो हिंसा में बदल जाता है। ठीक है, तो ये पता होना चाहिए स्थानीय संघर्ष। स्थानीय संघर्ष प्रबंधन क्या है, उस क्षेत्र में चल रहे संघर्ष को समाप्त करके वहां पे शांति की स्थापना करना स्थानीय संघर्ष प्रबंधन के अंतर्गत आता है। इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संयुक्त राष्ट्र संघ, एन जी ओ काम कर रहे हैं, जो कि क्या करेंगे इस चीज को, मतलब स्थानीय संघर्ष प्रबंधन का काम कर रहे हैं ताकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर से लेके उस देश में जो है शांति की स्थापना की जा सके। ठीक है, अब वहीं राजनीतिक की बात करें इसी क्षेत्र में तो क्या होगा, पॉलिटिकल चीजों को भी प्रभावित करता है। ठीक है, और पॉलिटिकल चीजों पॉलिटिकल के द्वारा भी हम इन संघर्षों को समाप्त कर सकते हैं। फिर आता है तुलनात्मक लाभ क्या है। तुलनात्मक लाभ का मतलब है किसी एक्शन या निर्णय के परिणाम को दूसरे विकल्पों के साथ तुलना करना। ये टॉपिक आप इसको समझ लीजिए, सिंपल सा है इसका मतलब, और इससे क्वेश्चन बन सकता है कि तुलनात्मक लाभ का क्या मतलब है कि आपने आप अपने आप को लीजिए कि आपने पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे या फिर पॉलिटिकली कोई एक फैसला लिया, ठीक है, एक्शन लिया फिर या फिर निर्णय लिया। अब उस निर्णय का जो परिणाम होगा वही आप दूसरे विकल्पों के साथ क्या करेंगे, तुलना करेंगे। जैसे कि उदाहरण के तौर पे आपने एक निर्णय लिया, ठीक है, और आपके पास उस निर्णय के सिवा भी और भी विकल्प थे, परंतु जब उस निर्णय का जो आपने लिया उसका परिणाम आया तो आप क्या करेंगे, उसका परिणाम दूसरे विकल्पों के साथ तुलना करेंगे। इसका मुख्य उद्देश्य होता है कि हम किसी चीज के लाभ और हानि को बेहतर तरीके से समझ सके। ठीक है, इस चीज से क्या होगा कि आप किसी चीज के लाभ और हानि को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे, क्योंकि ये आपके लिए जरूरी है इन फ्यूचर फैसले लेने के लिए।
अगला टॉपिक है किस प्रकार से यह विवादों को सुलझाने में मदद कर सकता है। संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन और अंतर्राष्ट्रीय और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठन विभिन्न तरीकों से संघर्षों को सुलझाने में मदद कर सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र, ठीक है, ऐसा नहीं है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सिर्फ संयुक्त राष्ट्र है जो कि शांति निर्माण का काम कर रहा है, नहीं, बहुत बड़े बड़े आप कह सकते हैं इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चाहते हैं कि पूरे विश्व में शांति हो, इसीलिए वो इसके लिए काम कर रहे हैं। तो क्या ये अलग अलग तरीकों से मदद कर रहे हैं, उन्हें संघर्ष को अधिक प्रभावी ढंग से सुलझाने के लिए रिसर्च रिसर्च की तुलना करने की क्षमता होती है। उनके पास क्या रिसर्चेज होती है, रिसोर्सेज की तुलना, ठीक है, रिसोर्सेज मतलब संसाधन होते हैं, उनकी तुलना करने के लिए उनके पास क्या होती है, क्षमता होती है। बात करें जैसे कि धन और मानव संसाधन। इसके अलावा ये संगठन लोगों को विशेषज्ञता और समर्थन प्रदान कर सकते हैं जो विवादों को सुलझाने में मदद करते हैं। उसके बाद क्या होता है कि ये जो संसाधन है, अगर आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर या फिर आप अपने क्षेत्र में शांति स्थापना करने के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है, और अगर आप इन लोगों की अटेंशन पाते हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है, संस्थान है, ये आपकी हेल्प करेंगे ताकि आप अपने क्षेत्र में क्या कर सके, शांति की स्थापना कर सके। किस प्रकार राजनीतिक और सामाजिक लाभ हो सकता है, ठीक है, ला, लाभ की बात करें शांति स्थापना के लिए, तो संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन के माध्यम से राजनीतिक और सामाजिक लाभ प्राप्त किए जा सकते हैं। ये मिशन स्थानीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संघर्षों को सुलझाने में सक्षम होते हैं, जिससे स्थानीय नागरिकों को सुरक्षित और स्थिर वातावरण मिलता है। अब देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चलने वाले जो और भी संगठन है, ये चाहते हैं कि शांति स्थापना हो सके। इससे लोगों को इससे लोगों की दैनिक जीवन पर लाभ पड़ता है। सपोज करिए कि आप ऐसे जगह पर रह रहे हैं जहाँ पे रोज ही आए दिन संघर्ष होता है, चाहे वो संघर्ष किसी भी प्रकार का हो, धार्मिक हो, जातीय हो, राजनीतिक हो, आर्थिक हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। पर अगर उस क्षेत्र में संघर्ष हो रहा है तो उस क्षेत्र के जो लोग हैं वो इस चीज से काफी हद तक प्रभावित होंगे, ठीक है, आप भी खुद ही प्रभावित होंगे, आप अपने दैनिक जीवन को सही प्रकार से नहीं कर पाएंगे, जीवन यापन नहीं कर पाएंगे। तो अगर शांति मिशन सही प्रकार से होता है तो उसके माध्यम से राजनीतिक और सामाजिक लाभ लोगों को प्राप्त होता है। ये मिशन क्या करते हैं, सुलझाने में मदद करते हैं, जिससे स्थानीय नागरिकों को सुरक्षित और स्थिर वातावरण मिलता है जहां पे वो अपना दैनिक जीवन कर पाते हैं। इसके साथ ही ये मिशन राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय अधिकारियों के साथ सहयोग करके शांति सुरक्षा को बढ़ावा देता है, ठीक है। यही मिशन क्या करते हैं, सुरक्षा को बढ़ावा देते हैं ताकि जो लोग हैं समाज के वो सुरक्षित रह सके और देश की सुरक्षा भी क्या हो, हानि ना पहुंचे। किस प्रकार इन मिशनों का प्रभाव बढ़ाया जा सकता है। अब जो शांति मिशन है, देखिए हम अभी तक हमने ऊपर जितने भी टॉपिक कवर अप करे हैं, ठीक है, वो शांति मिशन के बारे में थे, ठीक है। तो शांति मिशन के बारे में अब राजनीतिक क्षेत्र में आ गए थे हम, तो शांति मिशन के बारे में देख रहे हैं। तो किस प्रकार ये जो शांति मिशन के प्रभाव है इनको बढ़ाया जा सकता है। संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन का प्रभाव बढ़ाने के लिए हमें संगठनों की विशेषज्ञताओं और संसाधनों को अधिक प्रभावी ढंग से प्रयोग करके आवश्यकता करने की आवश्यकता है, ठीक है। अब देखिए, संसाधन संस्थानों द्वारा या इंस्टीट्यूशंस द्वारा प्रोवाइड किए गए संसाधन या विशेषज्ञताएं, अगर आप उनका सही प्रकार से प्रयोग करेंगे ना तो आप बहुत बेहतर तरीके से शांति का निर्माण कर पाएंगे। पर वहीं आप उन संसाधनों को सिर्फ यूज कर रहे हैं लगातार, ठीक है, आपने ध्यान नहीं दिया, आप यूज कर रहे हैं, अगर आपको धन मिल रहा है शांति स्थापना करने के लिए तो आप धन का वेस्ट कर रहे हैं, तो शांति स्थापना नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो प्रभावी ढंग से क्या करना होगा, यूज करना होगा संस्थानों के रिसोर्सेस को, ये जरूरी है। इसके लिए हम उनकी सामर्थ्य को मजबूत करने के लिए सहयोग करने करना होगा और साथ में एकजुटता का काम करना होगा, ठीक है। आपको एक साथ मिलकर काम करना होगा, तभी शांति मिशन को सही प्रकार से बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा हमें इन मिशनों की प्रभावकारिता को मापने और मूल्यांकन करने के लिए उपयुक्त मानकों और मापदंडों को विकास करना होगा, ठीक है। अब देखिए ये कैसे पता चलेगा कि आपने जो कार्य किया है उससे शांति की स्थापना हुई है, तो इसके लिए आपको कुछ पैरामीटर्स सेट करने होंगे, ठीक है, जिससे आप अंदाजा लगा पाएंगे कि हाँ हम लोगों ने शांति स्थापना करी है। और ये एक जरूरी चीज है। इस प्रकार संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन के माध्यम से हम विवाद को सुलझाने में मदद कर सकते हैं, राजनीतिक सामाजिक लाभ प्रभाव प्राप्त कर सकते हैं। आगे देखें, स्थानीय संघर्ष को हल करने के लिए स्थानीय भागीदारी के साथ सहयोग की आवश्यकता होती है, लेकिन इनमें कई चुनौतियां हो सकती है। ध्यान देने योग्य कुछ पॉइंट बताए गए, चुनौतियों के बारे में बात कर लेते हैं। पहला पॉइंट आता है संयुक्त राष्ट्र की सहायता की कमी। संयुक्त राष्ट्र शांति अभियान तो स्थानीय संघर्षों समाधान में सहायक हो सकते हैं, लेकिन इनकी सहायता की भी कमी पड़ सकती है, ठीक है। सहायता की कमी से मतलब है कि हो सकता है एक ऐसी स्थिति आए जहाँ पे संयुक्त राष्ट्र के द्वारा प्रदान की गई सहायता सही प्रकार से आपसे नहीं पहुंच पाए, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, कमी हो सकती है, ये एक चुनौती है। दूसरा, संघर्ष में भाग लेने वाले अन्य देशों की सहायता की आवश्यकता। संघर्ष में अगर आप संघर्ष कर रहे हैं, अन्य देशों की आवश्यकता है और आवश्यक मतलब जो अन्य देश है उनकी सहायता की आवश्यकता है, परंतु वो सहायता भी आप तक ना पहुंच पाए, तो ये भी एक चुनौती हो सकती है। संघर्ष के कारणों का समाधान, संघर्ष के कारणों का समाधान ढूंढने और उन्हें समझना एक चुनौतीपूर्ण कारण हो सकता है, ठीक है। कि किसी क्षेत्र में अगर संघर्ष हो रहा है और आपको वहां पे संघर्ष को खत्म करना है, तो आप क्या करेंगे, उसके कारणों को ढूंढेंगे, उसके मतलब ढूंढेंगे उसको समाधान करने का तरीका, और वही अगर नहीं मिल रहा तो ये एक चुनौतीपूर्ण काम हो सकता है। संघर्ष से जुड़े लोगों की स्थिति, संघर्ष से जुड़े लोगों की स्थिति अनियमित होती है, उन्हें सुरक्षा की चिंता होती है, ठीक है। संघर्ष में जुड़े जो लोग होते हैं उनकी स्थिति भी अनियमित होती है, मतलब स्थिति किसी भी प्रकार की हो सकती है और उन्हें सुरक्षा की भी चिंता होती है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट कारण बन सकता है। स्थानीय समुदाय के साथ सहयोग, स्थानीय समुदाय के साथ सहयोग करना और उनके बीच विवाद को सुलझाना भी चुनौतीपूर्ण हो सकता है, ठीक है। शांति मतलब संघर्ष को निपटाने के लिए, शांति को स्थापना करने के लिए अगर हम देखें शांति मिशन के लिए, तो स्थानीय समुदाय का समुदाय के लोगों का सहयोग प्राप्त करना एक कठिन काम हो सकता है। अगर आपको शांति मिशन चला रहे हैं तो ये आपके लिए क्या होगा, एक चुनौतीपूर्ण काम होगा। इन चुनौतियों का समाधान करके करने के लिए संयुक्त संयुक्त प्रयासों की आवश्यकता होती है, जिसमें सभी संबंधों पक्षों की सहमति और समझौते के माध्यम से मिलकर काम करना होगा, ठीक है। तो ये आपके पॉइंट्स थे, कंप्लीट हो चुका है आपका यूनिट थ्री ए पार्ट। जल्द ही यूनिट थ्री बी पार्ट आपको देखने को मिलेगा हमारे चैनल पर, और जल्द से जल्द हम यूनिट फोर को भी कवर कराएंगे आपके एग्जाम से पहले, और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की एक वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेगी। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके जाएं, ठीक है। और साथ के साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए जुड़िए वहाँ पे आपको वीडियोस के लिंक्स, नोट्स के लिंक, एप्लीकेशन के बारे में डिटेल्स वहाँ देखने को मिलेगी। इंस्टाग्राम पे आप डायरेक्टली हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यूट्यूब को सब्सक्राइब करके जाइए। इस सब्जेक्ट के नोट्स अभी हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं है, जैसे ही अवेलेबल होते हैं हम आपको बता देंगे, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ के साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हमारा application the learners community D U S application काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए। अगर अभी तक आपने इसे डाउनलोड नहीं किया तो प्लीज़ डाउनलोड करिए और एप्लीकेशन का यूज़ करके अपनी प्रिपरेशन करिए, ठीक है। एप्लीकेशन आपके लिए ही बनाया गया, एप्लीकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी आपको पैसा नहीं देना है, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन का यूज़ करिए, अपने ग्रुप्स में एप्लीकेशन को शेयर करिए ताकि और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको डाउनलोड करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for visiting on my channel guys.